हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.
आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है StudyIQ के हिंदी यूट्यूब चैनल पे। मेरा नाम है अभिनव कुमार बोरे और आपके लिए एक इंपॉर्टेंट न्यूज अपडेट है। अगर आप सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो this is a important current because COP अर्थात कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज या पार्टिसिपेंट ये होने वाला है बेसिकली यूएई में। और यूएई में भी ये जो कॉन्फ्रेंस है ये काफी ज्यादा विवाद में है, चर्चा में है। और ये चर्चा में क्यों है और इसके पीछे का विवाद क्या है, आज के इस वीडियो में हम जानने का प्रयास करेंगे। आप मेरे पीछे यहां पर देख पाएंगे बेहतर तरीके से कि जो COP 28 है ये होने वाली है कहां पे, dubai. ये dubai जो है वो यूएई की एक सिटी है और यहां पर ये जो कॉन्फ्रेंस है ये UNFCCC United Nation Framework for ये क्लाइमेट चेंज के लिए जो कार्य करा जा रहा है उसकी पार्टिसिपेंट्स की मीटिंग है। अब क्या है इसके पीछे विवाद का कारण या फिर क्यों ये इतनी कंट्रोवर्शियल होती जा रही है, इसे हम देखेंगे। पहले तो आपको डेट पता हो, ये 30 नवंबर यानी कि कल की डेट से ये स्टार्ट हो जाएगी और इसमें क्या एजेंडाज रहेंगे, क्या इस किन बिंदुओं पर बेसिकली चर्चा होगी, आज के इस वीडियो में हम देखने का प्रयास करेंगे। बिफोर I start याद रखिए कि I think आप सभी अपडेटेड होंगे इस बात से, और अगर नहीं है तो जान लें कि StudyIQ के जो P2I batches हैं वो P2I batches जिनमें जो कॉस्ट आप देख पा रहे थे जो ये था, ये मंथ एंड में इसे जो है वो कम करके 22,999 कर दिया गया है। मैं मानकर चलता हूं कि आप सभी सीरियस आईएएस एस्पिरेंट हैं, यानी कि आप एक प्रोफेशनल मैनर में जो है वो आ, सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी करना चाहते हैं और अगर आपका ये प्रयास है कि आप अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में ही UPSC को क्लियर कर लें तो ये एक गेम चेंजिंग अपॉर्चुनिटी है, because इसमें SIP programme which is like a crash course ये इंक्लूडेड है। सेकेंडली इसमें जो है वो टेस्ट सीरीज इंक्लूडेड है और इसमें वो सारी सुविधाएं जैसे मेंस रेसिडेंशियल प्रोग्राम जहां पे आपका प्री क्वालिफाई होने पे आपको जो है वो मेंस में प्रिपरेशन के लिए StudyIQ अपने खर्चे पर, मैं रिपीट कर दूं, इस पे आपको कोई भी पे करने की आवश्यकता नहीं होगी, उस पर जो है वो StudyIQ अपने स्थान अपने प्रेमाइसेस में दिल्ली में बुलाकर आपको जो है वो पढ़ाएगा। इसके साथ ही अगर आपका बाई चांस प्री क्वालिफाई नहीं होता तो भी रेगुलर क्लासेस चलती रहेंगी और आपका सारा syllabus along with answer writing, practice, निबंध, ये सब कुछ जो है इसमें इंक्लूडेड होगा। तो मैं मानकर चलता हूं कि आप सभी, और हाँ बेशक इसमें जो है वो मेंटरशिप का प्रोग्राम भी इंक्लूडेड है, तो मैं मानकर चलता हूं कि आप सभी जो एस्पिरेंट हैं जो अपने फर्स्ट अटेम्प्ट में इस एग्जाम को क्वालिफाई करना चाहते हैं वो डेफिनेटली इससे जुड़ेंगे। सेकेंडली ये याद रखिए कि आपके पास टेस्ट सीरीज का भी ऑप्शन है, इसमें आपको 100 प्लस टेस्ट मिलेंगे, फुल लेंथ टेस्ट भी होंगे, टॉपिक वाइज टेस्ट भी होंगे और सिर्फ टेस्ट नहीं होगा, याद रखिए इसमें टेस्ट का एक आंसर की, आंसर की में आपको वाटर ड्रॉप इफेक्ट में सारी चीजें बताई जाएंगी और साथ में आपके पास वीडियो सोल्यूशन भी होगा, यानी कि आंसर का डिस्कशन आपके पास होगा। तो ये दोनों ही आपके पास ऑप्शंस अवेलेबल हैं। ये दोनों ऑप्शंस आप तभी प्रिवेल कर पाएंगे जब आप फैकल्टी कोड का यूज करेंगे, जैसा यहाँ मेंशन है। ये एके लाइफ याद रखिए कि वेबसाइट पे विजिट करने पर आपको कॉस्ट थोड़ी सी ज़्यादा दिखेगी। ये कोड यूज करेंगे तब जो मैंने आपको कॉस्ट बताया है आपको वो कॉस्ट देखने को मिलेगा। ये याद रखिएगा, ये कॉस्ट आपको पे नहीं करना है, आपको ये कॉस्ट पे करना है, बट ये ऑप्शन केवल और केवल जो है वो ट्वेंटी नाइन्थ और थर्टी इस डेट के लिए अब बचा है। तो अगर आप ज्वाइन करने के बारे में सोच रहे हैं तो अब ना सोचें, because समय थोड़ा सा कम है, तो जल्दी से जल्दी इसमें ज्वाइन हो जाएं अगर आप सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो। सेकेंडली, अब आ जाइए हमारे डिस्कशन पे। तो ध्यान दें कि ये जो सीओपी है, ये सीओपी का इस स्थान पर होना और इस पर विवाद होना, वर्जिन अर्थ ग्रुप यहां मैंने मेंशन भी कर रखा है, एक ग्रीन पीस इंटरनेशनल ये ग्रुप है। ये ग्रुप बेसिकली इन्होंने इंटरेस्ट पर एक क्वेश्चन मार्क लगाया है, जहां इन्होंने लिखा है कि यहां पर कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट होना संभव है। क्यों है? तो इस पूरी चर्चा को आगे बढ़ाते हैं। देखिए, जो पृथ्वी पर हो रहा वैश्विक जलवायु परिवर्तन है, इसको कम करने के लिए एक अर्थ समिट हुई थी 1992 को। अगर आप सभी लोग इंटरेस्टेड होंगे तो 1992 के बाद जो कॉन्फ्रेंस हुई, जिसे हम UNFCCC के नाम से जानते हैं, 1994 से एक्टिव है और हर वर्ष इसकी मीटिंग होती है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड होंगे तो डेफिनेटली हम इस पर एक वीडियो बनाएंगे कि कौन-कौन से डायमेंशन ऐसे हैं जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से आपको पता होने चाहिए। वो डायमेंशन जो आपको एक तो सिविल सेवा परीक्षा में और एक अवेयर सिटीजन के फॉर्म में आपके लिए इंपॉर्टेंट है। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो डेफिनेटली इसे कमेंट सेक्शन में मेंशन करेंगे। चलिए तो आगे बढ़ते हैं। देखिए 1992 में बेसिकली एक अर्थ समिट हुई थी और उस अर्थ समिट के पश्चात जो है वो मैं यहां पर लिख भी दूं, 1992 को अर्थ समिट हुई और अर्थ समिट के पश्चात ये डिसाइड करा गया कि हमें पर्यावरण को बचाना है। और इसके पश्चात 1994 में बेसिकली आया क्या आया UNFCCC climate change के ऊपर, और इसकी जो भी मीटिंग होती है उसे सीओपी के नाम से जाना जाता है, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टिसिपेंट या पार्टीज। ये हर वर्ष होती है और इसका 28th समिट जो है अभी dubai में होने वाली है, यूएई में होने वाली है। अब ये जो समिट होगी, इस समिट को हेड जो कर रहे हैं वो बेसिकली थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल है। ये जो हेड कर रहे हैं इनका नाम है Sultan Ahmed Al Jaber. ये जो पर्सन है ये बेसिकली मिनिस्टर हैं यूएई में और ये उद्योग और तकनीकी विभाग के जो है वो मिनिस्टर हैं। लेकिन साथ में विवाद का कारण ये है कि ये सीईओ भी हैं वर्ल्ड की कुछ सबसे बड़ी ऑयल रिफाइनरी कंपनी के। अब ये जो स्टेटमेंट है ये थोड़ा सा कंट्रोवर्शियल हो जाता है कि एक जैविक जो ईंधन की तरफ वर्ल्ड बढ़ रहा है और उसकी समिट में जो प्रेसिडेंट हैं वो बेसिकली स्वयं जो है जीवाश्म ईंधन की कंपनी के सीईओ हैं। अब बात यहां तक होती तो शायद विवाद ना होता। आप पाएंगे कि इन्होंने और यूएई ने और गल्फ नेशन हमेशा जो है ये ट्राई करा करते हैं कि वर्ल्ड जहां पर सारा मिलकर सर्किट कर रहा है जीवाश्म ईंधन के उपयोग को बढ़ावा देने के अगेंस्ट, वहां पर जो गल्फ नेशन है बाय डिफॉल्ट इनकी इकोनॉमी जो है वो आधारित है किस पर, जीवाश्म ईंधन पर। तो ये जीवाश्म ईंधन के अल्टरनेटिव के साथ साथ जीवाश्म ईंधन के उपयोग को भी लाने की बात करते हैं। यानी कि अगर मैं स्पष्ट तौर पर कहूं तो थोड़ा सा विवाद इस बात पर है कि जो यूएई है या जो सुल्तान अहमद हैं, ये वो पर्सन है या वो नेशंस हैं जिन्होंने इस चीज को टेबल पर ले आया था, इस डिस्कशन को टेबल पर ले आया था कि हमें तुरंत शिफ्ट करने की आवश्यकता नहीं है, हमें धीरे-धीरे करके शिफ्ट करने की आवश्यकता है और कहीं ना कहीं एक नेगोशिएशन तक जीवाश्म ईंधन को ये देश और जो व्यक्ति हैं वो ले आए थे। इस कारण जो है ये थोड़ा सा विवाद का विषय बना हुआ है। जो ग्रीन पीस इंटरनेशनल है, I think आप सभी को पता होगा, जैसे वर्जिन अर्थ ग्रुप हो गया, जैसे ग्रीन पीस इंटरनेशनल हो गया, ये ऑर्गेनाइजेशन वैश्विक स्तर की ऑर्गेनाइजेशन है और ये अपने आप में एक स्वयं एक कंप्लीट एंटिटी है। इनके द्वारा इस प्रकार के स्टेटमेंट आना, जैसे यहां लिखा है conflict of interest is obvious, ये जो है स्टेटमेंट था ग्रीन पीस इंटरनेशनल का, जब इनको तथा इस देश को जो है वो यूएई को बेसिकली जो है वो कहा गया कि आप होस्ट करेंगे COP 28 को। तो ये एक पूरा जो है वो एक चर्चा है। अब इसका सेकंड डायमेंशन सुनिए। याद रखें कि इस COP 28 में चर्चा किस बारे में होनी है, तो इस चीज को समझिएगा। एक रिपोर्ट आई थी ग्लोबल स्टॉक टेक की, फाइन। अब ये जो रिपोर्ट है, ये स्टॉक टेक की जो एक रिपोर्ट है स्वयं में, इसमें यह बताया गया है कि जो पेरिस समझौता हुआ था और उसमें जो लक्ष्य तय करे गए थे, पेरिस एग्रीमेंट, अगर आप लोग इंटरेस्टेड होंगे, और मैं दावे के साथ कहता हूं ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से काफी इंपॉर्टेंट है आप सभी के लिए, यानी कि आने वाले समय में ये सारी चीजें काफी न्यूज में रहेंगी। और अगर आप चाहते हैं, जैसे एक साइलेंट स्प्रिंग एक बुक आई थी, उस बुक के ऊपर एक्शन हुआ, एक्शन के बाद 72 में सबमिट, 92 में सबमिट, और इसी प्रकार से सक्सेसिव मैनर में 1992 के बाद यहां तक की सारी सबमिट्स अगर आप जानना चाहते हैं तो आप सभी कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं, मैं डेफिनेटली इस पर डेडिकेटेड वीडियो बना सकता हूं। चलिए, तो हम अगर मैं वापस आऊं तो पेरिस समझौता एक 2015 में करा गया एग्रीमेंट था और इसमें कुछ बाइंडिंग इन नेचर क्लॉजेस थे और कुछ जो है ऑब्लिगेटरी नहीं भी थे। उन क्लॉजेस को फॉलो करना सारे देशों के लिए जरूरी था। इस समझौते से आप इस समझौते का प्रभाव क्या होगा या फिर इस समझौते का कितना महत्व है, आप इस बात से समझ सकते हैं कि विश्व की महाशक्ति यूएसए अपने आप को विड्रॉ कर गया था इस एग्रीमेंट से। पहले तो ज्वाइन करा, फिर डोनाल्ड ट्रंप ने इलेक्शन में ये बात कही अपने कि हमें जो है वो ये एग्रीमेंट से बाहर आना चाहिए, अगर इलेक्शन जीतते हैं तो हम एग्रीमेंट से बाहर आएंगे। और उनके इस स्टेटमेंट, इस क्लॉज पर उन्हें वोट मिले और जो है अमेरिका इससे बाहर आ गया। आप इस बात से समझ सकते हैं कि पेरिस एग्रीमेंट में कितने महत्वपूर्ण क्लॉजेस होंगे। तो कुल मिला के जो ग्लोबल रिपोर्ट आई थी सितंबर के महीने में, उसमें कहा गया कि पेरिस समझौते में यानी कि पेरिस एग्रीमेंट में जिन क्लॉजेस को अडॉप्ट करा गया था उन क्लॉजेस को हम सक्सेसफुली फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं। हमने लक्ष्य को अभी तक पूरी तरह से गेन नहीं करा है, काफी कुछ बचा हुआ है। कुल मिला के हम अभी उतने सक्सेसफुल नहीं हैं। अब ये जो रिपोर्ट आई थी, इस रिपोर्ट पर चर्चा होने वाली है COP 28 में। इसके अलावा बहुत सारे अदर इवेंट्स भी हैं, जैसे जो है सतत विकास के ऊपर यानी कि sustainable development के ऊपर, धारणीय विकास के ऊपर, ये कुछ ऐसे लक्ष्य होने वाले हैं। अब इसको समझिएगा कि इसमें जो एजेंडा है वो एजेंडा जैसा आप देख पा रहे हैं, इसमें लिखा गया है हमें शिफ्टिंग की आवश्यकता है। कहीं ना कहीं बहुत सारे देश जो है वो एजेंडास के शिफ्टिंग की आवश्यकता है। बहुत सारे देश जो है इसे मिसलीड कर रहे हैं या फिर इसे कुछ इस तरीके से डील कर रहे हैं कि शायद यूएई जो है वो ये चाहता है कि विश्व फॉसल फ्यूल को एकदम सर्किल ना करे, जैव जो जै जीवाश्म पर आधारित ईंधन है उन्हें एकदम सर्किल ना करे। अल्टरनेटिव को प्रमोट करना भी एक चीज है, लेकिन जीवाश्म ईंधन का शिफ्टिंग और इससे धीरे-धीरे करके जो है इमिशन को कम करना, इस पर ज्यादा फोकस हो, ऐसा जो है विश्व अभी अंदाजा लगा पा रहा है, जो I think बहुत हद तक सही भी है, because gulf nation की इकोनॉमीज उस पर डिपेंडेंट है, तो नो डाउट उसको काउंटर होते हुए आसानी से डाइजेस्ट करना थोड़ा सा मुश्किल होगा। ये एक जो है वो इंपॉर्टेंट चीज है। अब देखिएगा global warming और क्लाइमेट चेंज, पेरिस समझौते में ये लक्ष्य रखा गया था कि जो वैश्विक तापन हो रहा है, जो global warming हो रही है, इसे इस बार यानी कि जो इस सदी है इसमें डेढ़ डिग्री सेल्सियस से कम करने का प्रयास रहेगा, ये समझौते में लिखा गया था। और इसमें बहुत सारी चीजें हैं जो आप समझेंगे तो आपको एग्जाम में ये काफी हेल्पफुल होगा। जैसे इस चीज को समझना कि क्लीन डेवलपमेंट मैकेनिज्म क्या है और ये मैकेनिज्म किस प्रकार से विकासशील और विकसित देशों के मध्य एक डिटेल में डिस्कशन का टॉपिक रहा है, जहां विकसित देशों को विकासशील देशों को पैसे देने की आवश्यकता है sustainable development गोल्स को अचीव करने के लिए। तो यहां पर एक चर्चा का बिंदु यह भी होगा कि क्या है विकास और पर्यावरण, मतलब कि डेवलपमेंट और एनवायरनमेंट के बीच की एक रेस, इस पर डिस्कशन। और इसमें हर बार ऐसा नहीं है कि डिस्कशन आज हो रहा है, बेसिकली हर वर्ष इस पर जो है वो डिस्कशन होता ही है कि कैसे बदलते हुए विश्व में, कैसे चेंजिंग इकोनॉमीज में हम पर्यावरण को काउंटर होने से रोक सकते हैं। ये आप समझ सकते हैं कि रूट एंड सोल होने वाला है इस COP 28 का। साथ ही ये याद रखिए कि इस COP 28 में जहां तक मैं श्योर हूं कि जो यूएस प्रेसिडेंट है जो बाइडेन, इनका विजिट नहीं होगा।
अब ये विजिट क्यों नहीं है, इसके बहुत सारे अदर डायमेंशंस भी होंगे, पर इस चीज़ को याद रखिए कि आने वाले टाइम में जो बुलेट पॉइंट्स हैं ये आपके लिए सुपर इंपॉर्टेंट होंगे। जैसे इनके जो हेड हैं, क्यों इनके हेड बनने या प्रेसिडेंट बनने, बेसिकली इस समिट के प्रेसिडेंटशिप के लिए क्यों विवाद क्रिएट हुआ और इसके विवाद क्रिएट होने के बेसिक कारणों के पीछे का एक्चुअल रीजन क्या है। एक्चुअल रीजन जैसा मैंने आपको बताया कि गल्फ कंट्रीज का इंटरवेंशन या गल्फ कंट्रीज या आप जिन्हें खाड़ी देश कहते हैं, इन देशों का काउंटरिंग वो किस तथ्य के आधार पर यह कहते हैं कि जीवाश्म ईंधन के साथ भी या इसे धीरे-धीरे चेंज करते हुए भी हम जो सतत विकास के लक्ष्य हैं, जो sustainable development के गोल्स हैं, उन्हें अचीव कर सकते हैं। तो ये एक पूरा सिनेरियो है जो अभी के समय जो है वो न्यूज़ पे रहा है। मैं मानकर चलता हूं कि आप सभी के लिए इंफॉर्मेशन, ये जानकारी यूजफुल रही होगी और अगर आप जो है आने वाले समय में इस पर एक डिटेल वीडियो चाहते हैं, यानी कि आप ये चाहते हैं कि किस प्रकार से जो है वो COP 28 के पहले की सारी कॉप्स और ये सब कुछ स्टार्ट कैसे हुआ, अचानक विश्व जो है इस चर्चा पर कैसे पहुंचा कि बदलता हुआ पर्यावरण कहीं मानव के लिए घातक ना हो। हम उन मानवों की बात कर रहे हैं और उस समय की बात कर रहे हैं जिस समय जो है औद्योगिक क्रांति के बाय प्रोडक्ट के रूप में सारे वो देश जो अभी के समय पर्यावरण की बात कर रहे हैं वो उस समय उस विकास को गेन करके एंजॉय कर रहे थे। वो कौन सा, आप सोच कर देखिए, वो कौन सा ऐसा समय होगा, वो कौन सा ऐसा इवेंट होगा जिस इवेंट ने और जिस समय ने इन देशों को जो औद्योगिक क्रांति के फल को एंजॉय कर रहे थे, they are enjoying the fruit of development, वो जो है अंततः इस बात पर आए कि हमें औद्योगिक क्रांति रोकनी होगी। तो कुछ तो ऐसा खास हुआ होगा कि जिसके बाद ये देश जो है इस बात पर एग्री कर गए हों। तो आई थिंक आपके लिए ये सेशन इंफॉर्मेटिव रहा होगा। डेफिनेटली आप जो है इससे आगे अगर चाहेंगे तो हम चर्चा लेकर आएंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Have a very nice day. Thank you.
Hindi में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS Hindi.